स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं DOE maths का क्लास टेंथ का practice paper जो कि आपके मिड टर्म और प्री बोर्ड के लिए बहुत यूज़फुल है। तो इसका हमने क्वेश्चन नंबर वन से थर्टी सिक्स कर चुके हैं तो वो आप इसके बहुत सारे पार्ट्स बनाए गए हैं, उसमें देख सकते हैं। एंड वीडियो को शेयर कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम इसका लास्ट पार्ट करने जा रहे हैं थर्टी सेवन से thirty nine long answer type question है, जिसमें ईच क्वेश्चन फोर मार्क्स का होगा। तो देखिए इसका thirty seven question solve for x and y तो ऐसा क्वेश्चन तो आपने किया ही हुआ है थर्ड चैप्टर में से होता है six x minus seven i y equal to one दिया है and three x minus four y equal to five दिया है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है ये दो इक्वेशन है, आपको एक्स एंड वाई की वैल्यू निकालनी है तो कैसे निकालते हैं इस क्वेश्चन को देखेंगे। सबसे पहले देखिए six x minus seven y है तो यहाँ तो three x minus four y है तो आप क्या करें, या तो एक्स को सेम कीजिए या वाई को सेम कीजिए। तो अगर एक्स को सेम करना है तो ये सिक्स एक्स है तो इसको भी सिक्स एक्स बनाने के लिए आप इस पूरी इक्वेशन को टू से क्या करेंगे मल्टीप्लाई, ताकि ये सिक्स एक्स हो जाए, है ना। तो इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टू थ्री या सिक्स एक्स हो जाएगा, टू फोर जा एट वाई हो जाएगा और टू फाइव जा टेन हो जाएगा। तो ये फर्स्ट इक्वेशन थी, ये सेकंड आ गई। अब अब देखिए एक्स वाले सेम है बट इन दोनों के साइन तो सेम ही आ गए, प्लस प्लस, तो इस वाले का साइन हमें चेंज करना पड़ेगा ताकि ये कैंसिल हो सके। अगर सेम साइन आए तो साइन चेंज करना, अगर मान लीजिए ये प्लस होता और ये ऑलरेडी माइनस होता तो फिर साइन चेंज करने की ज़रूरत नहीं थी, बट यहाँ प्लस प्लस आ गए ना दोनों, ये भी प्लस और ये भी प्लस है ना, तो इसलिए हमने साइन चेंज करने पड़ेंगे। तो ये माइनस हो जाएगा प्लस वाला, ये माइनस था तो ये प्लस हो जाएगा और ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, यानी नीचे वाली लाइन के साइन चेंज करने पड़ेंगे क्योंकि दोनों सेम साइन के है, कैंसिल नहीं हो पा रहे ना, तो इसलिए कैंसिल करने के लिए हमें इसका साइन चेंज करना पड़ रहा है तो बाकी के भी चेंज करने पड़ेंगे। अब देखिए ये तो कैंसिल हो गया जो सेम था। अब ये देखिए ये माइनस का सेवन वाई है, ये प्लस का एट वाई है, अब माइनस का नहीं है, अब ये प्लस का एट वाई है, तो माइनस सेवन प्लस एट कितना होता है, प्लस वन है ना, प्लस वन होता है ना, minus seven plus eight plus one और minus seven plus eight minus plus minus sign बढ़ेगा, ये बड़ा है तो इसमें प्लस का साइन है, तो ये प्लस वन और साथ में ये वाई वाला टर्म था तो वाई आ जाएगा। और देखिए ये भी प्लस वन और ये माइनस का टेन प्लस वन माइनस का टेन प्लस माइनस माइनस नाइन और साइन बढ़ेगा। तो हमेशा याद रखना प्लस माइनस माइनस साइन बढ़ेगा, पहले प्लस माइनस माइनस कर देना और फिर साइन जो भी बड़ा है इनमें से उसका साइन, उसमें जो साइन होगा वो लग जाएगा। अब देखिए यहाँ तो प्लस है और यहाँ माइनस, तो वाई माइनस नाइन ही आएगा। अगर यहाँ बाई चांस माइनस होता और यहाँ भी माइनस होता तो कैंसिल हो जाता, बट वाई यहाँ आ गया माइनस नाइन। अब वाई की ये जो वैल्यू आई है ना वो आप या तो इस इक्वेशन में रख दीजिए या ये वाली इक्वेशन में रख दीजिए। तो इसमें रख देते हैं सिक्स एक्स तो as it is minus seven y के प्लेस में क्या रखेंगे ये इक्वल टू वन। अब ये दो अब एक्स के लिए सॉल्व करना है ना तो पहले इसको सॉल्व करिए। दो माइनस माइनस है मल्टीप्लाई में प्लस हो जाएगा, पहले मल्टीप्लाई कर दो फिर प्लस। अब ये नंबर नंबर के पास चला जाएगा, one minus sixty three minus करेंगे और साइन बढ़ेगा लगाएंगे, फिर एक्स निकालना है तो सिक्स डिवाइड हो जाएगा। अब ये टू से कैंसिल हो जाएंगे तो एक्स आ गया minus thirty one by three, तो एक्स ही आएगा वाई ही आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अ, ये आपका ट्रायंगल में से है, ए डी मीडियन है ट्रायंगल ए बी सी की, O is any point on A D, B O and C O, produce meet A C and A B in E and F respectively. तो डायग्राम देख लेते हैं इसका। तो देखिए एक ट्रायंगल है ए बी सी है ना, और ए डी मीडियन है, ए से A D median B C पे पड़ जाएगी, है ना। ये ट्रायंगल है, ए से मीडियन डालूंगी तो वो बी सी साइड पे पड़ेगी, तो वो बी सी साइड को क्या करेगी, बाइसेक्ट कर देगी ना, ये वाला पार्ट इसके बराबर हो जाएगा। फिर इन्होंने बोला है कि, अ, बी ओ और सी ओ को हमने क्या किया है, बी ओ, अच्छा देखिए ए डी पे ओ पॉइंट आ गया था ना, ए डी पे क्या आ गया था एक ओ पॉइंट। अब बी ओ को हमने एक्सटेंड किया, जो कि बी ओ और सी ओ को एक्सटेंड किया तो वो ए सी और ए बी को मिल रहा है। बी ओ को एक्सटेंड किया तो वो ए सी पे ई पे मिलेगा, और सी ओ को एक्सटेंड किया तो वो इसको ए बी पे एफ पे मिलेगा, ठीक है। अब उसके बाद इन्होंने बोला ए डी को प्रोड्यूस किया एक्स तक, ए डी, ए डी ये थी, इसको हमने और आगे बढ़ाया एक्स तक, और ऐसे आगे बढ़ाया है कि ओ डी डी एक्स के बराबर हो गया, ओ डी डी एक्स यानी ये वाली साइड इसके बराबर हो गई, ठीक है। अब आपको क्या बोला है, F E parallel to B C prove करो। एफ ई ये, ये वाली, ये वाला जो बन रहा है एफ ई बी सी के पैरेलल प्रूव करना है, ठीक है। तो थोड़ा लेंथी क्वेश्चन है, ध्यान से देखेंगे। अब आपको दिख रहा है यहाँ पे ये साइड इसके इक्वल है और ये मीडियन है तो ये इसके इक्वल है, तो आपको दिख रहा है ये क्वाड्रिलेटरल बन रहा है ना। तो क्वाड्रिलेटरल में अगर डायगोनल बाइसेक्ट कर रही है, डायगोनल है ना क्वाड्रिलेटरल का, ये वाला, ये वाले क्वाड्रिलेटरल का, ये क्या है, ये वाला इसका डायगोनल है, तो ये डायगोनल भी बाइसेक्ट हो रहा है और ये वाला डायगोनल भी बाइसेक्ट हो रहा है। तो अगर डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं तो ये जो क्वाड्रिलेटरल बन रहा है ये बी ओ सी एक्स, ये क्या होगा, ये एक पैरेललोग्राम होगा, ठीक है। पैरेललोग्राम में बी ओ सी एक्स, तो इट मीन्स ये साइड इसके पैरेलल हो जाएगी और ये साइड इसके, है ना, बी ओ सी एक्स के, या फिर मैं बी ओ को बी ई भी तो कह सकती हूँ, बी ई बी सी एक्स के पैरेलल हो जाएगी। सेम ऐसी सी ओ बी एक्स के, या फिर सी ओ को हम सी ई सी एफ भी तो लिख सकते हैं, है ना। अब अगर मैं ये वाला, मुझे तो ये वाला, ये वाले लाइन इसके पैरेलल प्रूव करनी है, तो ये वाला ट्रायंगल बड़ा वाला लेना है, लेकिन पहले मैं कौन सा लूँगी, छोटा ट्रायंगल लूँगी ए बी एक्स, ये वाला, क्योंकि मुझे दिख रहा है ये लाइन पैरेलल जा रही है इसके, है ना, ये वाली लाइन इसके। तो हमें पता है पैरेलल इस वाले ट्रायंगल में, इस वाले में इस वाले में अगर ये लाइन इसके पैरेलल है तो ये ratio A F upon B F A O upon O X है ना, बराबर हो जाएगा। तो हमें दिख रहा है एक ट्रायंगल यहाँ से बन रहा है और एक ट्रायंगल यहाँ से बन रहा है। इसमें भी यही होगा, अगर ये लाइन इसके पैरेलल है तो ये अपॉन ये, ये अपॉन ये, है ना। अब देखिए दोनों को अगर मैं देखूँ कंपेयर करूँ तो ये दोनों A, A O upon O X के इक्वल आ रहे हैं, तो ये वाला रेशो इसके बराबर हो जाएगा। बीपीटी है ना, ये पैरेलल लाइन थी तो ये रेशो बराबर होते हैं तो सबको बीपीटी आती होगी। अब ये अगर दोनों में इक्वल है तो ये वाली साइड इसके इक्वल हो जाएगी। अब आपको दिख रहा है कि A E upon E C equal to A F upon B F आ गई है ना, A E upon E C A F upon B. तो यहाँ पे जब एक ट्राइंगल में लाइन पैरेलल होती है तो रेशो बरा रेशो अपॉन में आ जाते हैं, और जब रेशो अपॉन में आ जाते हैं ये वाला इसके अपॉन में, ये वाला इसके अपॉन, तो ये जो रेशो इस लाइन से डिवाइड हो रहे थे ना एफ ई से, तो एफ ई इसके क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी। तो यहाँ पे हमने बीपीटी लगाई थी जब लाइन पैरेलल थी तो हमने रेशो बराबर किए थे, और फिर यहाँ से जब हमने देखा कि ये दोनों इसी के इक्वल आ रहे हैं तो ये दोनों भी आपस में इक्वल हो गए, और फिर ये दोनों का जो रेशो बन रहा है वो इस ट्राइंगल के अकॉर्डिंग बन रहा है, इस वाले ट्राइंगल के अकॉर्डिंग। तो इसमें ये लाइन इस लाइन के क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी। जब रेशो बराबर तो लाइंस क्या होती है, पैरेलल होती है, तो ये कन्वर्स ऑफ बीपीटी लग जाएगी यहाँ पे। तो ये क्वेश्चन सबको समझ आ गया होगा, इसका डायग्राम आपको ध्यान से बनाना था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। एक इक्विलेटरल ट्राइंगल बना हुआ है एक सर्कल के अंदर, इसकी साइड सिक्स है इस ट्राइंगल की। इक्विलेटरल का एरिया सबको पता है, जब इक्विलेटरल मतलब सारी साइडें बराबर तो उसका एरिया होता है root three by four A square, A यानी साइड, ठीक है। उसके बाद आपको एरिया ऑफ शेडेड रीजन निकालना है। तो एरिया ऑफ शेडेड रीजन कैसे आएगा, पूरे सर्कल में से आप इक्विलेटरल का हटाएंगे, माइनस करेंगे, है ना। बट आपको सर्कल की इस बार रेडियस नहीं पता, तो आपको पहले ट्राइंगल के एरिया से ना रेडियस निकालनी है। वो कैसे निकालेंगे, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, इस ट्राइंगल को ना तीन पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। देखिए ये ट्राइंगल था ना इक्विलेटरल, तो हमने इसके सेंटर से, ये सर्कल के सेंटर से इसको ऐसे बांट दिया तीन पार्ट्स में, ठीक है। तो ये सर्कल की क्या होगी, रेडियस होंगी ना, सेंटर से जो सर्कल को टच करे वो क्या होती है, रेडियस। तो ये पूरा ट्राइंगल जो है जिसका एरिया क्या था, root three by four A square, क्योंकि इक्विलेटरल है ना, ये इन तीन ट्राइंगल से मिलके बना है, ये ये ये। तो इस वाले ट्राइंगल का अगर मैं एरिया निकालूं तो देखिए इस ट्राइंगल में मुझे, इस वाले ट्राइंगल में मान लो इसमें मुझे ये भी रेडियस दी है, ये भी रेडियस दी है और ये साइड कितनी दी है, सिक्स। तो जब भी ये तीनों साइड पता होती है तो हम हीरोन फॉर्मूला लगाते हैं एरिया निकालने के लिए। तो पहले इस ट्राइंगल का फॉर्मूला हम हीरोन फॉर्मूला से निकालेंगे। तो हीरोन फॉर्मूला में पहले सेमी पेरीमीटर निकालते हैं, यानी तीनों साइडों का टोटल करो और उसे टू से डिवाइड करो। तो ये R R two R plus six, तो कॉमन टू आ गया, फिर अंदर बचा आर प्लस थ्री, टू से टू कैंसिल हो गया, आर प्लस थ्री, एस कितना आ गया आर प्लस थ्री। फिर एस, फिर फॉर्मूला क्या लगता है हीरोन फॉर्मूला के लिए, S, S minus A, S minus B, S minus C, ये लगता है ना हीरोन फॉर्मूला। तो एस के प्लेस में ये रखा, फिर एस में से ए को माइनस किया, ए कितना था आर, ए क्या था आर, तो एस में से आर को माइनस किया, फिर एस में से फिर आर को माइनस किया, फिर इस एस में से ये एस आया है ना मेरा आर प्लस थ्री, तो इसमें से थर्ड साइड जो थी सिक्स उसको माइनस किया। अब आपको दिख रहा है आर प्लस थ्री तो एज इट इज़, ये आर से आर कट गया तो थ्री बच गया, इसमें भी आर से आर कट गया तो थ्री बच गया, और ये आर माइनस सिक्स हो जाएगा क्योंकि प्लस माइनस माइनस साइन बढ़ेगा। अब देखिए ये थ्री दो बार है तो स्क्वायर में से बाहर आ जाएगा पेयर के फॉर्म में, ये पेयर में था ना तो रूट के अंदर से बाहर आ जाएगा। और ये आर प्लस थ्री और आर माइनस थ्री दोनों अलग अलग है बट आइडेंटिटी बना रहे हैं, A plus B A minus B, A square minus B square, B का स्क्वायर मतलब थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो एक ट्रायंगल का एरिया आया हीरोन फॉर्मूला से, ये इतने ऐसे कितने ट्रायंगल बन रहे हैं इस पूरे ट्रायंगल के अंदर, तीन बन रहे हैं, तो यानी कि तीन का एरिया इस पूरे एक एरिया को मैं तीन से मल्टीप्लाई करूँगी तो पूरे इक्विलेटरल का एरिया आ जाएगा। इक्विलेटरल का एरिया क्या है, root three by four A square, A कितनी थी इसकी साइड सिक्स। अब यहाँ से इसको कैंसिल वैंसिल करोगे तो ये R square minus nine square root में ये इस पूरा सॉल्व करके रूट थ्री बचेगा बस। तो इसका रूट दोनों का हटाना है तो स्क्वायरिंग कर देना, तो इसमें से भी रूट हट जाएगा और इसमें से भी रूट हट जाएगा। आर स्क्वायर यहाँ से प्लस नाइन होके ट्वेल्व आएगा और स्क्वायर हटेगा तो रूट लगेगा। रूट ट्वेल्व को प्राइम फैक्टर कर लेना तो टू बाहर आ जाएगा पेयर में से, थ्री अंदर आ जाएगा रूट के, ये पेयर में नहीं है ना तो रूट में ही आ जाएगा। आर आपका ये आ गया, ठीक है। हमें आर ही तो निकालना था मेन, तो अब तो शेडेड रीजन निकल ही जाएगा। ये वाला शेडेड रीजन कैसे निकलेगा, पूरे सर्कल में से ट्राइंगल का एरिया हटा देना। तो सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, पाई आर कितना आया था टू रूट थ्री, दो बार स्क्वायर में था, तो ट्राइंगल का एरिया क्या होता है root three by four A square, ठीक है। तो इसे माइनस करके ये आंसर आ जाएगा इसका।